आगरा में एक बार फिर से तीन तलाक का मामला सामने आया है। पहले तो पति ने पत्नी को सड़क पे बेरहमी से पीटा और फिर गाली गलौच की, उसके बाद तीन बार तलाक बोलकर तलाक दे दिया। पीड़िता ने इसकी शिकायत थाने में दर्ज कराई है। हाँ, कानपुर से तीन तलाक का वाकया सामने आया है। वहीं इस तरह के मामले कम होने का नाम नहीं। आगरा से भी इसी तरह का एक वाकया सामने आया है। शिव चौहान हमारे साथ, हमारे सहयोगी आगरा से जुड़ गए हैं। शिव, क्या जानकारी इस पूरी खबर को लेकर?
पूरा मामला थाना हरिपर्वत इलाके का है। पीड़िता आज अपने परिवार के साथ आगरा एस एस पी से शिकायत करने के लिए पहुंची। उसका आरोप अपने पति पर है कि एक साल शादी को हुई है, उससे पहले बेटी पैदा हुई थी, उसके बाद पति लगातार उसे मारपीट करता रहा और उसको ये धमकी देता रहा कि बेटा नहीं हुआ है।
हम्म
और उसके बाद जब पीड़िता घर से बाहर निकली तो पति ने बीच रास्ते पे घेर लिया और उसको बीच सड़क पर उसके साथ जमकर मारपीट की। मारपीट करने के बाद पीड़िता का आरोप है कि पति चलते वक्त तीन बार तलाक देकर फरार हो गया और धमकी देकर गया है कि अगर पुलिस में कंप्लेंट की तो मैं छोड़ूंगा नहीं।
हम्म हम्म
इन्हीं बातों को लेकर आज पीड़िता एस एस पी के पास पहुंची है। उसने आरोप ये भी लगाया है कि इस पूरे मामले की शिकायत स्थानीय थाना हरिपर्वत पर भी की गई थी, लेकिन पुलिस ने पति के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया।
हम्म हम्म
इस वजह से वो एस एस पी के पास शिकायत करने गई थी। फिलहाल एस एस पी ने पूरे आ, मामले को संज्ञान में लेते हुए पीड़िता को भरोसा दिलाया है कि इस पूरे मामले में कार्रवाई की जाएगी। जी,
और, और शिव, ये बताइए, जैसा कि आपने बताया कि पहले किसी और थाने में इस शिकायत को दर्ज कराया गया था, क्या वहां के पुलिसकर्मियों के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया है अभी एस एस पी के जरिए?
एस एस पी ने पीड़िता की पूरी बात सुनी, तहरीर देखी और जो आरोप लगाया है कि मैं पहले थाने गई थी लेकिन थाने की तरफ से कोई मेरी शिकायत नहीं ली गई, न उस पर कोई कार्रवाई की गई।
हम्म हम्म हम्म
तो एस एस पी बबलू कुमार है, उन्होंने पूरे मामले को संज्ञान में लिया है और ये जांच भी कराई जा रही है कि महिला थाने पे पहुंची थी, अगर पहुंची है तो फिर पुलिस ने कार्रवाई की नहीं की।
जी
इसी पूरे मामले पर फिलहाल गंभीरता से मामला लेते हुए मुकदमा दर्ज करने के आगरा एस एस पी ने आदेश दिए हैं।
हम्म हम्म
जी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका शिव, हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिरकार तीन तलाक को लेकर प्रावधान क्या क्या है। दरअसल मौखिक, लिखित या किसी दूसरे जरिए से तीन तलाक देना अपराध की श्रेणी में आता है। वहीं तीन तलाक देने पर पत्नी या उसके करीबी रिश्तेदार ही इस बारे में केस दर्ज करा सकते हैं। बिना वारंट पुलिस तीन तलाक देने वाले को गिरफ्तार भी कर सकती है। इसी के साथ तीन तलाक देने पर तीन तलाक तक कैद, तीन साल तक कैद और जुर्माना दोनों हो सकता है। वहीं मजिस्ट्रेट बिना पीड़ित महिला का पक्ष सुने आरोपी पति को जमानत नहीं दे सकते। इसी के साथ तीन तलाक देने पर पत्नी और बच्चे का खर्च मजिस्ट्रेट तय करेंगे, जो पति को देना होगा। वहीं तीन तलाक पर बने कानून में छोटे बच्चों की निगरानी और रखवाली मां के पास रहेगी, तो ये प्रावधान तीन तलाक के तहत दिए गए हैं। वहीं नए कानून में समझौते के विकल्प को भी रखा गया है।